नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज की इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसान भाइयों को जो राशि मिलता है दोस्तों, दो दो हजार करके राशि मिलता है और ये हमको राशि मिलता है दोस्तों हर साल छह हजार मिल जाता है। लेकिन बहुत सारे किसान भाइयों को तो इसका लाभ मिल रहा है कंटिन्यू, लेकिन कुछ किसान भाई ऐसे भी है जिसका दो किस्त, तीन किस्त, चार किस्त या दस किस्त आने के बाद उसका किस्त आना बंद हो चुका है। उनके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूं दोस्तों। जिनका किस्त आना बंद हो चुका है वो जरूर देखें ये वीडियो को, किस कारण से आपका जो किस्त आना बंद हुआ है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। आपको क्या करना होगा जिससे कि आपका फिर से किस्त आना स्टार्ट हो जाए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा दोस्तों कि आपको क्या करना होगा। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं दोस्तों गूगल क्रोम पर और यहाँ हम लिखेंगे पीएम किसान, ये लिखकर हमको सर्च करना है। सबसे फर्स्ट में हमको लिंक मिल जाएगा पीएम किसान सम्मान निधि, यहाँ पर हमको क्लिक कर देना है। यहाँ जैसे क्लिक करेंगे तो हम पीएम किसान सम्मान निधि के पोर्टल पर आ जाएंगे और यहाँ से हमको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ देखेंगे your status, यहाँ पर हमको क्लिक कर देना है। यहाँ देखेंगे दोस्तों तो यहाँ इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, तो यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पता है तो रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर यहाँ से लॉगिन हो सकते हैं। अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पता नहीं है दोस्तों तो आपको आ जाना है यहाँ your registration number यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर हमको क्लिक करना है। यहाँ जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ ऑप्शन आ जाएगा सर्च बाय मोबाइल नंबर और आधार नंबर, दो ऑप्शन यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। आप मोबाइल नंबर से भी इसे सर्च कर सकते हैं और अपना आधार कार्ड नंबर से भी कर सकते हैं। हमने यहाँ आधार कार्ड चुन लिए और यहाँ हमको डालना है आधार नंबर, फिल कर देना है। यहाँ पर हमको ये जो कैप्चा है उसे हमको यहाँ फिल करना है और गेट मोबाइल ओटीपी पर यहाँ हमको क्लिक करना है। तो यहाँ हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा दोस्तों, जो आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रहेगा उसी में ओटीपी जाएगा। तो यहाँ से आप ओटीपी भी डाल सकते हैं और हमको ओटीपी डालने का यहाँ जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमको केवल यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर निकालना है। तो हम यहाँ गेट डिटेल पर क्लिक करेंगे और यहाँ जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ हमको देखने को मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ फार्मर का नाम यहाँ देखने को मिल जाएगा। आप चाहे तो इसको स्क्रीनशॉट करके रख लें या आप इसे नोट कर लें। तो हम उसके बाद दोस्तों ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसी को हमको डालना है, तो यहाँ से हम इसको बैक कर लेते हैं।
और यहाँ जाते हैं your status पर और यहाँ हम रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ इंटर करते हैं। उसके बाद ये जो कैप्चा दिया है उसे हमको यहाँ इंटर कर लेना है। गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इनवैलिड कैप्चर दिखा दिया दोस्तों, तो यहाँ से हम फिर से एक बार जो कैप्चा है उसे फिल कर लेते हैं। यहाँ जो स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर में होता है या नंबर होता है उसे हमको उसी प्रकार से फिल करना होता है। गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा जो पीएम किसान सम्मान निधि से रजिस्टर्ड रहेगा, वही नंबर पर आएगा और उसका फोर डिजिट हमको देखने को मिल जाएगा मोबाइल नंबर का। यहाँ हम ओटीपी को इंटर कर देते हैं। गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो ये खुलकर आ जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर हमको देखने को मिल जाएगा और रजिस्ट्रेशन कब हुआ है उसका डेट देखने को मिल जाएगा, फार्मर का नेम देखने को मिल जाएगा, मोबाइल नंबर यहाँ देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपका पूरा डिटेल यहाँ निकल कर आ जाएगा। यहाँ देखेंगे दोस्तों तो देखिए इसका ई के वाई सी जो है नहीं हुआ है, नो दिखा रहा है। इसी के वजह से इसका जो अमाउंट है वो नहीं आ रहा है। तो ई के वाई सी करवाना था दोस्तों, ये किसान भाई ई के वाई सी नहीं करवाए हैं तो इसी वजह से इसका जो अमाउंट है वो नहीं आता है। तो देखिए इनका जो अमाउंट आया है वो 10 इंस्टॉलमेंट आ चुका है इसका, और 10 इंस्टॉलमेंट आने के बाद इसका इंस्टॉलमेंट जो है नहीं आया है। लास्ट जब क्रिएट हुआ था दोस्तों उसका डेट हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एक तारीख छठवां महीना 2022 को इसका लास्ट पेमेंट जो है हुआ है। इस प्रकार से हम देख सकते हैं, बैंक का नाम देख सकते हैं कि कौन सा बैंक है, सारा डिटेल यहाँ से हम देख सकते हैं। तो इनका जो दिक्कत है दोस्तों वो ई के वाई सी नहीं हुआ है, तो हम इनका सबसे पहले तो ई के वाई सी करेंगे अभी, फिर इनका जो अमाउंट है वो आना स्टार्ट हो जाएगा। उनके लिए हमको फिर से आ जाना है दोस्तों पीएम किसान सम्मान निधि का जो पोर्टल है उसमें आएंगे और यहाँ देखेंगे तो यहाँ देखिए ई के वाई सी का ऑप्शन दिया है, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ हमको आधार नंबर को फिल करना है। सर्च पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमको आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को इंटर करना है। हम यहाँ अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देते हैं। गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ ओटीपी आएगा मोबाइल पर, उसका हमको यहाँ इंटर करना है। इंटर करने के बाद गेट आधार ओटीपी पर हमको यहाँ क्लिक करना है। यहाँ फिर से हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, उस ओटीपी को यहाँ हमको इंटर करना है। सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो देख सकते हैं यहाँ से ई के वाई सी जो है डन हो चुका है सक्सेसफुली, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपका जो ई के वाई सी है वो हो चुका है। हम इसे कस्टमर को प्रिंट आउट करके दे सकते हैं। तो हम यहाँ से इसको प्रिंट आउट कर लेते हैं। हमको कस्टमर को प्रिंट आउट करके देना है कि हमने ई के वाई सी कर दिए हैं। इस तरीके से आप इसे प्रिंट करके दे दें। तो दोस्तों देखिए, ये जो किसान भाई है उसका जो है e kyc status no show कर रहा है, इसकी वजह से इसका जो है अमाउंट नहीं आ रहा है। लेकिन आपका हो सकता है लैंड सीडिंग अगर आपका नो होगा तो भी आपका अमाउंट जो है नहीं आएगा। तो उनके लिए आपको क्या करना है, आपको बी वन निकलवा लेना है दोस्तों। और बी वन का जो आईडी नंबर होता है, लैंड आईडी नंबर जो ऊपर में लिखा होता है, उसको आपको फिल करवाना है और आपको उसका एक पीडीएफ बना लेना है। और पीएम किसान सम्मान निधि का पोर्टल में आकर के उसको एडिट करना है दोस्तों, तभी आपका जो है लैंड सीडिंग नो है वो यस होगा। तो ये आपको करवाना है दोस्तों, यहाँ पर आपको अपडेट कराना होगा, तभी जब तभी आपका जो लैंड सीडिंग नो है वो यस होगा। दूसरा दोस्तों, अगर आधार कार्ड बैंक अकाउंट के साथ सीडिंग स्टेटस जो है वो नो शो कर रहा है तो आपको बैंक जाना होगा और बैंक में जा करके आपको आधार कार्ड और बैंक का पासबुक लेकर जाना है और वहां से आपको डीबीटी लिंक कराना होगा। और ये लिंक जैसे होगा दोस्तों तो ये आपका नो है वो यस हो जाएगा। इसमें दोस्तों समय लगता है 15 से 20 दिनों का, तो आपको यहाँ पर इंतजार करना है, चाहे आपका ई के वाई सी हो, चाहे लैंड सीडिंग का प्रॉब्लम हो, चाहे चाहे आपका बैंक अकाउंट सीडिंग का प्रॉब्लम हो, इसमें आपको 15 से 20 दिन आपको इंतजार करना होगा। 15 से 20 दिनों के अंतर्गत जो पीएम किसान सम्मान निधि का पोर्टल जो है अपडेट होगा, तभी आपका यस शो करेगा। आप जाएंगे बैंक में, वहां तो आपका डीबीटी एक्टिव कर देगा, लेकिन ये तुरंत अपडेट नहीं होता है दोस्तों। पीएम किसान सम्मान निधि का ये जो पोर्टल है वो तुरंत अपडेट नहीं होता है, तो आपको 15 से 20 दिन आपको इंतजार करना होगा। अगर इस स्थिति में भी अगर आपका नहीं होता है, वहां से हो जाता है, तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, आपको इनके साइड में आना है पीएम किसान सम्मान निधि के, और वहां पर आपको मिल जाएगा हेल्पलाइन नंबर। उस हेल्पलाइन नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, जो भी समस्या है उसको आप रख सकते हैं दोस्तों। तो आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।